So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं banknifty और निफ्टी के लिए कल के लिए कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे, कल के सेशन के लिए निफ्टी banknifty के लिए ऑप्शंस के अंदर कौन सा ट्रेड बन सकता है और आज की क्लोजिंग कहाँ पर मिली है और कल का मोमेंटम क्या रहेगा, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और मेरे चैनल के ऊपर भी अभी नए आए हैं, उनको बताना चाहूँगी मैं इस चैनल पर निफ्टी banknifty के लिए एवरी डे ऑप्शंस के ऊपर वीडियोस बनाती हूँ। इसके साथ साथ फिर nifty analysis, expiry analysis और यहाँ तक कि एजुकेशनल वीडियोस भी आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस banknifty के साथ। तो निफ्टी बैंक ने आज सेकेंड डे पर एक पॉजिटिव कैंडल बनाई है और तीन दिन के लगातार एक फॉल के बाद जाकर अभी दो दिन से हमें रिकवरी जो है वो banknifty के अंदर देखने को मिली है। तो मैंने आज के लिए भी वीडियो अपलोड किया हुआ था, तो अगर वीडियो आपने नहीं देखा है तो आपने बहुत सारी चीज़ें मिस की है। आज अगर हमने देखा है तो 42,390 400 के सपोर्ट से निफ्टी बैंक ने यू टर्न ले लिया और 600 पॉइंट्स ऊपर चढ़कर निफ्टी बैंक बंद हुआ है और यहाँ तक कि 43,000 का लेवल निफ्टी बैंक ने क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कैंडल है एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल जो है वो निफ्टी बैंक ने यहाँ पर फॉर्म की हुई है। तो अभी यहाँ से आगे कहाँ तक banknifty जाने के चांसेस बने हुए हैं, इससे पहले एक बार हम लोग ऑप्शन चेन डेटा देख लेते हैं। तो अभी मेरे सामने निफ्टी बैंक का ऑप्शन चेन डेटा यहाँ पर मैंने लगाया हुआ है। तो मैं ये वीडियो आज इस वजह से ऐसे शूट कर रही हूँ क्योंकि कुछ थोड़ा टेक्निकल इशू हो रहा है रिकॉर्डिंग में, जो कि मैं डायरेक्टली लैपटॉप से करती हूँ, तो उसमें थोड़ा सा इशू आ रहा है। तो इस वजह से टाइम वेस्ट ना करते हुए मैंने सीधा अपना मोबाइल निकाला है और सीधा यहाँ से मैंने शूट करना चालू कर दिया है। तो अभी देखिए कॉल साइड में देखिए सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट अभी हम हमें दिखाई दे रहा है one lakh seventy five thousand का है, जो कि बना हुआ है 43,500 के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हैं। सेकंड जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है वो कहाँ पर बना हुआ है, 43,000 के ऊपर 1,68,000 का है और 43,200 के ऊपर देख सकते हैं आप 1,44,000 का ओपन इंटरेस्ट है। सबसे ज़्यादा जो राइटिंग हमें देखने को मिल रही है वो कहाँ पर है, तो दो लेवल्स के ऊपर है, एक तो 43,200 के ऊपर है और एक तो 44,000 के ऊपर हमें सबसे ज़्यादा राइटिंग देखने को मिली है कॉल साइड में। अपसाइड की यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो देखिए जो नियरेस्ट रेजिस्टेंस अभी निफ्टी बैंक के लिए दिख रहा है वो 43,200 का लेवल है।
अगर कल यानी कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी बैंक 43,200 को क्लियर कर देता है तो रैली जो है वो हमें सीधा 43,500 तक जाती हुई दिखाई देगी। लेकिन यहाँ पर पहुंचकर अगर निफ्टी बैंक अटक जाता है, ये पूरा आप जोन ही जो रेजिस्टेंस जोन है ये मार्क कर सकते हैं 43,000 से 43,200 का। तो ये पूरा जोन ही रेजिस्टेंस जोन है, तो थोड़ा इसमें केयरफुल रहिएगा। पहले इस जोन के ऊपर banknifty को सस्टेन होने दीजिएगा, तभी जाइएगा नेक्स्ट लॉन्ग ट्रेड के अंदर। तो इसलिए ये पूरा रेजिस्टेंस जोन ही मार्क कर लीजिएगा। अगर इस रेजिस्टेंस जोन से निफ्टी बैंक ऊपर पहुंचता है तो ही अपसाइड की रैली होगी, अदरवाइज निफ्टी बैंक हमें एक फॉल फिर से दिखाता हुआ दिखाई देगा। सामने की बात करें पुट साइड में तो सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वो two lakh twenty nine thousand का है, जो कि फोर्टी टू फाइव हंड्रेड के ऊपर बना हुआ है। सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग वन लैक्स की हुई है फोर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर, जिस वजह से banknifty आज हमें फोर्टी थ्री थाउजेंड का लेवल होल्ड करता हुआ दिखाई दिया था। तो अभी यहाँ से अगर हम लोग देखें तो फोर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर सबसे ज़्यादा हमें यहाँ पर जो एडिंग है वो देखने को मिल रही है। और निफ्टी बैंक जो है वो यहाँ से हमें 43,000 के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ भी दिखाई दे सकता है। अगर निफ्टी बैंक 43,000 के ऊपर सपोर्ट लेता है, इस लेवल को नहीं तोड़ता है, तो रैली जो है वो हमें अपसाइड के लिए ज़्यादातर जाती हुई दिखाई देगी और बुल्स की पावर जो है वो ज़्यादा यहाँ पर रहेगी। तो अभी अगर हम लोग देखें चार्ट के ऊपर तो डेली चार्ट के ऊपर तो एक पॉजिटिव कैंडल बनी हुई है। तो निफ्टी बैंक के लिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है अपसाइड के लिए, जो कि हमने अभी देखा, वो बना हुआ है 43,200 के पास। तो 43,200 अगर निफ्टी बैंक होल्ड रखता है तो नेक्स्ट रैली होगी 43,350 के तरफ निफ्टी बैंक के लिए। तो यहाँ से निफ्टी बैंक जो है वो हमें अपसाइड के लिए इन लेवल्स के पास जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे निफ्टी बैंक के लिए। और सपोर्ट की बात करें तो पहले तो जैसे हमने अभी चार्ट के ऊपर देखा कि ये सपोर्ट जो है निफ्टी बैंक के लिए अभी जो मौजूद है वो है 43,000 के ऊपर। तो अगर निफ्टी बैंक 43,000 का सपोर्ट तोड़ता है तो फिर से डाउन साइड के लिए 42,850 एंड 42,610 के तरफ सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देगा। तो ये रेजिस्टेंस और सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे निफ्टी बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स मैंने अभी आपको बताए हैं वो अपने चार्ट के ऊपर ज़रूर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और अगर आपने अभी तक मुझे मेरे फ्री Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, क्योंकि फ्री Telegram चैनल के ऊपर लाइव मार्केट के दौरान आपको बहुत सारी अपडेट्स मिलती जाती है, जो पूरा वीडियो बनाकर अपलोड करने में बहुत टाइम लगता है। तो इस वजह से Telegram के ऊपर अगर आप ज्वाइन होते हो तो लाइव मार्केट के दौरान आपको बहुत सारी चीज़ें तुरंत ही मिल जाती है। सो I hope कि आपको समझ में आ चुका है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्री Telegram चैनल की लिंक मैंने आपको प्रोवाइड की हुई है।
तो अभी निफ्टी बैंक की तो हमने बात कर ली, अभी बात कर लेते हैं निफ्टी फिफ्टी के ऊपर। सो, अभी मेरे सामने निफ्टी का one day candlestick pattern chart है और निफ्टी भी देखिए अच्छी खासी जो कमबैक है वो निफ्टी ने भी की हुई है। तीन दिन के तीन सेशन के लगातार फॉल के बाद जाकर दो दिन से निफ्टी ने एक अच्छी खासी रिकवरी की है। तो 19148 के तरफ निफ्टी जो है वो आज गया है और 19,000 का सपोर्ट भी होल्ड हुआ है। तो निफ्टी के लिए मैं एक ही लेवल बताऊंगी, 19,200 300। अगर निफ्टी 19,200 और 300 ये लेवल होल्ड रखता है तो बुल्स की जो रैली है वो हमें कंटिन्यू रहती हुई दिखाई देगी और यहाँ से निफ्टी जो है वो हमें अपसाइड के लिए 200-300 के तरफ तो जाता हुआ दिखाई देगा ही देगा, लेकिन अगर इससे ऊपर रहता है तो 19,500 तक के लेवल्स फिर से फिर से हम लोग निफ्टी के अंदर देख सकते हैं। सपोर्ट निफ्टी के लिए एक ही है 1950 का। अगर निफ्टी फिर से इस सपोर्ट को तोड़ देता है, 1950 से नीचे फिसल जाता है, तो फिर से वही शॉर्ट टर्म के लिए निफ्टी हमें निगेटिव होता हुआ दिखाई दे सकता है। सो ये निफ्टी के लिए ज़्यादा कुछ एनालिसिस की बात नहीं है। निफ्टी के लिए दो ही लेवल्स है इंपॉर्टेंट, एक तो 1950 का, जब तक इसके ऊपर है चांसेस 200-300 की तरफ जाने के हैं। अगर 1950 टूटा तो यहाँ से फॉल डाउन होगा टुवर्ड्स 18900 एंड ये लो भी टूटने के चांसेस निफ्टी के फिर बने हुए हैं। तो तेज़ी पे तब तक भरोसा मत कीजिएगा जब तक निफ्टी इस लेवल के ऊपर टिकता नहीं है। अगर इस लेवल के ऊपर नहीं टिकेगा तो जो शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेंड चल रहा है निफ्टी का, डाउन ट्रेंड, वो कंटिन्यू होगा और ये जो रैली है ये सिर्फ फेक रैली है, ये हम लोग कह सकते हैं। सो आई होप कि आपको सब समझ में आ चुका है निफ्टी banknifty के लिए। कुछ भी डाउट होगा तो आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। सो, अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अगर आपने पूरा देखा है तो ज़रूर लाइक करके ही जाना। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.